हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। Good morning to all of you. HP studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस क्लास में जो है वो करेंगे, हम करेंगे history को, टॉपिक्स को करेंगे, खासकर हम Modern History को आज मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है वो Modern History के आपके लिए डाले हैं। एक हफ्ते बाद आप सभी का जो है वो एच ई एस एग्जामिनेशन भी है, और जो बच्चे अभी तक जो है Modern History में थोड़ा सा जो जिनको थोड़ा सा डाउट आ रहा है तो वो इन क्वेश्चंस के थ्रू जो है वो क्या कर सकते हैं, अपने डाउट्स को जो है वो पूरा कर सकते हैं। अगर आप ये क्वेश्चंस कर लेते हैं तो मैं ये कहता हूँ कि आपकी Modern History जो है वो बहुत ही अच्छी चल रही है। तो good morning to all of you, good morning, good morning. जल्द से जल्द जो है वो जुड़ जाइए अपने जितने भी व्हाट्सएप चैनल्स हैं वहाँ पे उसको, इसको that is your session को जो है वो आप शेयर कर दीजिए, ठीक है। इस सेशन को जितना आप शेयर करेंगे उतना ये ज़्यादा आगे बढ़ेगा, और आप सभी की मदद से इस सेशन को हमने जो है वो आगे ही बढ़ाना है, पीछे नहीं लेके जाना है। तो आज 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। ये 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो कि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही डाले गए हैं, और हर बार की तरह जो मैंने बोला है कि आप लोगों के लिए नए क्वेश्चंस लेकर आएंगे। हर सेशन में HP STUDIES के आपको क्या मिल रहा है, चाहे वो मैथ्स का सेशन है, आपको क्या मिल रहा है, प्रॉपर नए क्वेश्चन जो देखने को मिलते हैं, ताकि आपको हर बार ही न्यू मिलता है तो अभी आपको जो है वो चीज़ें याद भी रहेंगी। उससे पहले क्लास स्टार्ट करने से पहले HP TGT commission, HP TGT का आप सभी को पता है 5000 से ज़्यादा वैकेंसीज इंक्लूडिंग द जेबीटी जो है वो भी इंक्लूड है। तो जेबीटी टीजीटी की तैयारी जो कर रहे हैं, सो HP TGT का जो हमारा नॉन मेडिकल का बैच 2 है ये 28 सितंबर से स्टार्ट है। इस पे 20% ऑफ है। आप Nimbus career app या फिर इस नंबर पे कॉल करके इस कोर्स को जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा बैच है वो भी हमारा किसका है, that is, that is वो इसमें ऐड नहीं है, but the batch is that is arts batch, ठीक है। आर्ट्स का जो बैच है हमारा वो हमारा जो है वो स्टार्ट हो रहा है कब से, that is from the 28 September, और 28 सितंबर से ही वो स्टार्ट हो रहा है। तो आपको आर्ट्स के बैच जो है वो बैच 5 आपको देखने को मिलेगा। वो स्लाइड मैंने इसमें ऐड नहीं की है। तो आपके लिए बिग अपॉर्चुनिटी है जो बच्चे टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं। अगर टीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो ये बिग अपॉर्चुनिटी, इसके बाद पता नहीं इतनी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी, ठीक है। सो आज का सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आपके लिए, that is your, who was the president of INC at the time of independence? Who was the president of INC at the time of independence? स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जल्दी फटाफट आंसर करना है आप लोगों ने। देखो आईएनसी के जो सेशंस होते हैं ना, आईएनसी के जो सेशंस होते हैं they are very much important. चाहे 1985 से लेकर डब्ल्यूसी बनर्जी जो कि पहले प्रेसिडेंट थे, डब्ल्यू सी बनर्जी जो है वो पहले प्रेसिडेंट थे। उसके बाद जैसे गांधी जी 1924 में बेलगाम में सबसे पहले बने, 1925 में फर्स्ट इंडियन वुमेन जो है वो आपकी सरोजनी नायडू बनी, फिर 1917 में फर्स्ट वुमेन जो है वो आपकी that is your Annie Besant बनी, उसी के साथ फर्स्ट मुस्लिम जो है वो बदरुद्दीन त्याबजी हैं, है ना। तो इस तरीके से फर्स्ट इंग्लिश कौन थे, कौन सा सेशन, जैसे 1905 के गोपाल कृष्ण गोखले जो है जहाँ पे स्वदेशी जो है वो हमने वर्ड जो है दिया था, स्वराज फर्स्ट टाइम हमने 1906 का जो कलकत्ता सेशन था उसमें दिया था। तो सूरत सेशन जिसमें कांग्रेस और कांग्रेस जो दो हिस्सों में बट गई थी उसका बहुत जिक्र होता है। तो इस तरीके के कई सारे जो आपके आईएनसी के सेशंस हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड हो, वल्लभ भाई पटेल से, जो बड़े लीडर्स हैं जिन्होंने, और या फिर उनमें कोई एक इंपॉर्टेंट जो क्या फैसले लिए गए हों, जैसे 1931 का जो आपका कराची सेशन है वल्लभ भाई पटेल जो भी उसमें वो क्या थे, दैट इज वो प्रेसिडेंट थे, जो कि हमारा रिव्यू था गांधी इरविन पैक्ट को एक बार रिव्यू करना था, और उसमें दो रेजोल्यूशन भी जो है वो दिए गए थे, जिसमें फंडामेंटल राइट से रिलेटेड भी जो रेजोल्यूशन जो है वो पास किया गया था। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो 1938 में आपके जो है पहले हरिपुर फिर त्रिपुरी में जो है वो आपके क्या बने, दैट इज आईएनसी के प्रेसिडेंट बने। तो ये जो इंपॉर्टेंट सेशंस होते हैं आईएनसी के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो उन्हीं में से एक है आपका who was the president of INC at the time of independence, स्वतंत्रता के समय में। तो जेबी कृपलानी जो है वो उस टाइम पे जो है वो क्या थे, हमारे आईएनसी के प्रेसिडेंट थे। और अगर अभी आप बात करें कि उस टाइम के जो पीएम थे, ब्रिटेन के पीएम थे, ब्रिटेन के, तो वो आपके क्लीमेंट एटली जो थे, क्लीमेंट एटली जो थे वो उस टाइम पे क्या थे, that is your prime minister थे ऑफ द ब्रिटेन। उसी टाइम पे अगर आपसे कोई पूछे कि गवर्नर जनरल या फिर वाइसरॉय ऑफ इंडिया कौन थे, वाइसरॉय ऑफ इंडिया तो थे लॉर्ड माउंटबेटन जो थे, लॉर्ड माउंटबेटन जो है वो उस टाइम पे क्या थे, आपके वाइसरॉय ऑफ इंडिया जो है वो उसी टाइम पे थे। तो ऐसे क्वेश्चन जो पेपर में आते हैं ये बार बार आते हैं, ये रिपीट होते हैं, तो इनको नहीं छोड़ना होता हमने, ठीक है ना, इनको नहीं छोड़ेंगे। स्पाइडर पूछ रहे हैं सर hp allied के लिए पूरी स्पेक्ट्रम पढ़नी चाहिए या कुछ में न्यूरोपिक्स? देखो मैं आपको बताता हूँ, अगर आपने अलाइड की तैयारी करनी है तो सबसे पहले आप ट्वेल्थ क्लास की जो एनसीईआरटी है, ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी को जरूर पढ़ें और उसके बाद स्पेक्ट्रम को पढ़ें। उसके बाद जैसे हम बोलते हैं ना कि अगर आपने मेंस की तैयारी करनी है तो सबसे पहले इलेवेंथ और ट्वेल्थ की पॉलिटी को पढ़ लो और उसके बाद आप क्या बोलते हैं लक्ष्मीकांत को जो है वो उठाओ। लक्ष्मीकांत को तभी उठाया करो जब आप इनको पढ़ लोगे, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी बेस है। अगर आप इलेवेंथ एनसीईआरटी ओल्ड एनसीईआरटी को भी उठाएंगे तो आपको जो है वो दैट इज उसको पढ़ने के बाद आपको एक आइडिया हो जाता है। कई चीजें ऐसी हैं जो कि स्पेक्ट्रम में नहीं है, कई ऐसी चीजें हैं जो स्पेक्ट्रम में नहीं मिलेंगी आपको, वो आप चाहे मान के चलो कि तरुण गोयल की जो है लूसेंट की कुछ बुक्स हैं वहां आपको देखने को मिलेंगी। कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में इतना डिटेल में नहीं बताया उन्होंने, और जहां से क्वेश्चन आपको आता है सोशल रिलीजियस रिफॉर्म में भी कई सारी चीजें जो वो नहीं बताई हैं, तो वो आपको पेपर में क्वेश्चन आ जाता है, है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप इनको पढ़ते हो पहले और उसके बाद, क्योंकि फैक्चुअल नॉलेज आती है प्रीलिम्स में कई बार ना, तो फैक्चुअल नॉलेज आपको स्पेक्ट्रम में नहीं मिलेगी, तो फिर वहां दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो अभी के लिए तो आप यही करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, spring tiger, springing tiger a study of a revolutionary is a biographical work on. Springing tiger जो है बताइए एक जीवनी संबंधित कार्य किससे रिलेटेड है? भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस या श्यामजी कृष्ण वर्मा? बताएंगे भी आंसर भाई। सौरभ, जया, स्पाइडर, प्रज्वल, अनूप शर्मा, साक्षी, इन सभी के आंसर पिछले आए थे और बिल्कुल सही आंसर जो है वो आप सभी के आए थे। नेक्स्ट आंसर आप लोगों के आने, जल्दी बताएं। देखो बुक रीडिंग की हैबिट थोड़ी सी बनाया करो, जितना बुक्स को पढ़ोगे उतनी नॉलेज बढ़ती है। खासकर मैं आपको बोलूं जब आप ये थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ते हो ना जीएस का, तो इनको एक बार अच्छे से पढ़ लिया करो, उसके बाद बार बार नहीं कि पहले लूसेंट पढ़ी फिर पता लगा नेक्स्ट पेपर दिया तो यही इसमें से पेपर नहीं आया था जी, स्पेक्ट्रम में से आया था, स्पेक्ट्रम पढ़ी, स्पेक्ट्रम के बाद देखा यार अच्छा नहीं एनसीईआरटी से आया था, चलो एनसीईआरटी पढ़ ले। नहीं, एक बारी वजह से आप मान के चलो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स को पढ़ रहे हो और उसमें से हमेशा ब्राह्मो समाज किसका है, आदि ब्राह्मो समाज क्या है, देव समाज किसका है, है ना, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट किसने दिया, इनमें से पारसी मूवमेंट कौन सा है, मुस्लिम मूवमेंट कौन सा है, तो ऐसे क्वेश्चन पता है आने हैं। तो इनको एक बार ब्राह्मो समाज को उठाओ, नेट को खोलो, बुक्स को खोलो और एक बार उसकी पूरी डिटेल्स लिख दो। गिफ्ट टू मोनोथिस्ट कब लिखी थी राजा राममोहन राय ने, प्रिसेप्ट ऑफ जीसस कब लिखा था उन्होंने, वेदांता कॉलेज कब बनाया, है ना, हिंदू कॉलेज में उन्होंने किसकी मदद की थी हिंदू कॉलेज खोलने के लिए कलकत्ता में। तो ऐसे क्वेश्चन जो कि पेपर में डायरेक्ट ही पूछ लिए जाते हैं, तो वहां पे आपको फंसते हो, आपको एक बार डिटेल में पढ़ लो तो अपने आप हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो है वो सुभाष चंद्र बोस जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है बनेगा, टू का सी, जिन्होंने भी आंसर दिया बहुत बढ़िया आंसर है सभी का। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे। Which among the following leaders was instrumental in bringing the extremist and the moderates together at the Lucknow session of 1916? अब ये तो पता लग गया हमें कि लखनऊ सेशन जो है 1916 में मॉडरेट्स जो कि नरम दल के थे और जो आपके एक्सट्रीमिस्ट जो कि गरम दल के थे, ये दोनों के दोनों ने इकट्ठे अटेंड की थी। पर वो कौन से नेता थे जिन्होंने इनको मिलाने की सबसे ज्यादा जरूरत जो समझी थी उस टाइम पे और जिन्होंने मिलाया था, जिनका सबसे बड़ा रोल इसमें आता है, तो वो गोपाल कृष्ण गोखले हैं, बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट या महात्मा गांधी। किसका सबसे बड़ा रोल था मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट? क्योंकि मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट जो है वो 1907 में सूरत स्प्लिट जो हुआ था, सूरत स्प्लिट जो हुआ था उसमें ये दोनों अलग हो गए थे। वो कह रहे थे कि बाल गंगाधर तिलक को बनाना है लीडर, और वो उन्होंने किसको बनाया था, दैट इज उस टाइम पे दादा भाई रास बिहारी बोस जो है वो वो बने थे उस टाइम पे, है ना। तो ये एक दोनों के बीच में टसल थी। अब दोनों के दोनों जब अलग हुए तो ब्रिटिशर्स ने इसका फायदा उठाया था और कई सारे इंडियन प्रेस पे जो है वो लॉज वगैरह जो है वो लगाए थे। तो बताइए क्या आंसर होगा? तो आंसर जो होगा वो एनी बेसेंट यहाँ पे राइट आंसर होगा। देखो कोशिश जो है वो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने दोनों ने की थी, बट सबसे ज्यादा एफर्ट जो थे ये मुहिम जो एक तरीके से समझी थी कि भाई ऐसी चीज होनी चाहिए तभी हम जो है वो इंडिया को क्या कर सकते हैं, आगे इंडिया को आजादी जो है वो या फिर सेल्फ रूल जो है वो इंडिया को लेकर दे सकते हैं, वही है बात, ठीक है। तो आंसर एनी बेसेंट यहाँ पे राइट आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, निम्नलिखित में से किसने वाराणसी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी जिसे बाद में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में परिवर्तित कर दिया गया था? Who among the following had founded the Central Hindu College at the Varanasi, which is later converted to Banaras Hindu University? Banaras Hindu University 1916 में बनी थी और मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय जो है ये फाउंडर माने जाते हैं। और कहा जाता है कि महात्मा गांधी जो है, महात्मा गांधी का जो सबसे पहली पब्लिक स्पीच जो थी, पब्लिक स्पीच जो सबसे पहली ली थी उन्होंने जब वो 9 जनवरी 1915 को भारत में आए थे, उसके बाद सबसे पहली जो पब्लिक स्पीच जो उन्होंने दी थी वो यही बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में एक भाषण जो है वो उन्होंने दिया था। ये आपका सीडीएस में क्वेश्चन आ चुका है। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? आंसर आपका एनी बेसेंट होगा। अब यहाँ पे आप क्वेश्चन को थोड़ा सा जो है ना वो गलत समझ गए। Who among the following had founded the Central Hindu College at Varanasi which later converted to Banaras Hindu University? उन्होंने पूछा who among the following had founded the Central, जिन्होंने किसने वाराणसी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी जिसे बाद में बनारस हिंदू बनाया था? तो एनी बेसेंट ने 1898 में central Hindu college Banaras Hindu college जो है वो बनाया था और जो कि बाद में जाके आपका बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बना, ठीक है ना। तो आंसर यहाँ पे आएगा जो बनारस हिंदू कॉलेज जो आपका बना था उस टाइम पे वही आगे जाके आपका बना था, पर वो हिंदू कॉलेज किसने बनाया था? That is your Annie Besant, ठीक है ना। बाल मदन मोहन मालवीय ने तो उसको आगे जाके वो दैट इज बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बनाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, कांग्रेस वास्तव में हथियारों के बिना एक गृह युद्ध है, निम्नलिखित में से किसी कांग्रेस के संबंध में उपयुक्त टिप्पणी की थी? बताइए भाई किसने ये टिप्पणी की थी? The Congress in reality a civil war without arms, Lord Dufferin, Mohammad Ali Jinnah, Syed Ahmad Khan या लॉर्ड कर्जन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपको पिछली बार भी आपने देखा होगा कि आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये लाइन किसने बोली, किसने ये लाइन बोली, किसने किसके बारे में ये लाइन बोली, तो ये यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो लॉर्ड डफरिन, मोहम्मद अली जिन्ना, अहमद, सैयद अहमद खान या लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड डफरिन आप सभी को पता है कि 1885 में इसी के टाइम पे जो है वो आईएनसी जो है वो आपकी बनी थी। मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में आप जानते हैं जो कि पाकिस्तान बनाने में सबसे बड़ा रोल जो है वो इन्हीं का आया। सैयद अहमद खान जिन्होंने अलीगढ़ मूवमेंट भी जो है वो स्टार्ट किया था।
अलीगढ़ मूवमेंट स्टार्ट किया था, मतलब इनको बोला जाता है कि मुस्लिम्स में जो मॉडर्न वेस्टर्न एजुकेशन लाने का जो फंडा जिन्होंने लाया था वो that is your Syed Ahmad Khan. इन्होंने 1875 में अलीगढ़ मूवमेंट भी चलाया था और इनके खिलाफ फतवा किसने जाहिर किया था? That is Deoband. Deoband movement जिन्होंने किया था that is नैनोटानी, नानोतावी जो है, है ना। तो देवबंद मूवमेंट जो है वो ये एक ऑर्थोडॉक्स थे जो कि कहते थे कि भाई जो कुरान में लिखा है वही सच है, बट ये आईएनसी को सपोर्ट करते थे और अली के ये सैयद अहमद खान जो है ये आईएनसी को इतना सपोर्ट नहीं कर रहे थे, तो इसीलिए इनके खिलाफ फतवा भी जारी कर दिया था कि ये मुस्लिम्स को भटका रहे हैं। और लॉर्ड कर्जन के बारे में आप जानते हैं कि 1899 में बंगाल का विभाजन, Indian University Act, Official Secret Act, कई सारे एक्ट्स जो है वो ये लेकर आए थे और हिस्टोरिकल चीजों के लिए बहुत ज्यादा काम इन्होंने किया था। तो आंसर जो है वो आपका सैयद अहमद खान जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। मैं क्यों इतनी सारी चीजें आपको बता रहा हूं, सेशन को लाइक करना है और शेयर करना है, क्यों इतनी सारी चीजें आपको बता रहा हूं? क्योंकि ये पेपर में आपको बनेंगी, ठीक है। यहाँ पे पेपर में ऐसे ये सारे फैक्ट्स आपको जो मैं बता रहा हूँ ये पेपर में कहीं ना कहीं हिट कर जाते हैं। चलिए नेक्स्ट बताइए, who led the revolt of 1857 in Faizabad? Faizabad से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किसने लड़ी थी? राव तुलारन, खान बहादुर खान, अजीमुल्ला खान या अहमदुल्ला? बताइए कौन लड़े? जैसे झांसी की रानी लड़ी है ना, आपके कुंवर सिंह बिहार से लड़े है ना, अरा, और या फिर आप बोल सकते हो कुंवर सिंह अजीत सिंह वहां से लड़े। उसके बाद आप झांसी की रानी की बात कर रहे हो है ना, आप खान बहादुर खान की बात कर रहे हो, ये सारे कहीं ना कहीं से लड़े हैं। नाना साहब हो गए, तांत्या टोपे हो गए, ये सभी कहीं ना कहीं से लड़े। तो बताइए भाई फैजाबाद से कौन लड़ा? तो <coughs> आंसर जो होगा वो अहमदुल्ला जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। I know that session में आज मुझे एक्सपेक्टेड भी था कि बच्चे कम आएंगे क्योंकि सभी के सभी जो है वो लगे हुए हैं और तैयारी में एचएस की, है ना, वो क्या कहते हैं ना भाई टाइम वेस्ट नहीं करना फटाफट। पर ये एक तरीके से रिवीजन है, मैंने कोशिश ये की है कि जिनका भी पेपर है वो थोड़ी सी रिवीजन जो है वो यहाँ पे आपकी हो जाए। सो बताइए, the battle of Saint Thomas was fought between the which of the following powers? किन दो पावर्स के बीच में जो आपकी बैटल ऑफ सेंट थॉमस जो आपकी हुई थी वो किसके बीच में हुई थी? बताइए भाई। फ्रेंच और इंग्लिश के बीच में, इंग्लिश या दोस्त अली, इंग्लिश वर्सेस चांद साहेब या फ्रेंच वर्सेस अनवरुद्दीन। ये जो आपके सेंट थॉमस हुई थी ये आपकी कर्नाटक वाले एरिया में जो थी वहां पे ये आपका युद्ध जो है वो हुआ था। तो बताइए भाई फ्रेंच का किसके साथ हुआ था? जल्दी बताएंगे आंसर फटाफट, जल्दी जल्दी बताना है सभी। आंसर्स आप सभी के आने चाहिए और सेशन को आप लोग लाइक भी करते जाइए करिए साथ में, सेशन लाइक करना बहुत जरूरी है। मैं तो यही चाहता हूं कि मेरी टीम पूरी यही चाहती है कि आप लोगों को सही चीजें जो है वो प्रोवाइड की जाए।
आपको आ, हर जगह पे जहाँ पे भी हम करते हैं कोशिश की आपको सही जगह पहुंचाई जाए। आपके लिए अब देखो मैंने मिशन एलाइट जो चलाया है उसमें मुझे किसी ने लिखा था कि सर टॉपिक वाइज जो है वो थोड़े टॉपिक्स को भी पढ़ा दो। अभी हम स्टार्ट करेंगे, जैसे हम मान के चलो कि ज्योग्राफी जो है, ज्योग्राफी होगी, history होगी, इनके टॉपिक्स को हम कवर करेंगे, बट विद एमसीक्यू को हम कवर करेंगे, जो कि आपके छोटे लेवल से, पटवारी लेवल से लेकर आपके हाई लेवल एचएस लेवल तक के क्वेश्चन सारे वहां पे कवर अप कराएंगे। टॉपिक वाइज एमसीक्यूज जो हम करेंगे, बट आफ्टर द एचएस करेंगे। तो यहाँ पे आंसर जो है वो फ्रेंच वर्सेस अनवरुद्दीन जो है वो यहाँ पे राइट आंसर। तो सेवन का, सिक्स का डी जी, सेवंथ का, यहाँ पे आधे लोग सिक्स का आंसर दे रहे हैं, डी जो है वो आपका राइट आंसर जो है वो बनेगा। चलिए नेक्स्ट है आपका question, to supervise the land revenue collection process during the reign of Warren Hastings, a board of revenue was set up in which of the following? Warren Hastings के शासनकाल के दौरान भूमि राजस्व संग्रह प्रक्रिया की निगरानी के लिए निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजस्व बोर्ड की स्थापना की गई थी? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग के बारे में मैंने आपको बताया था। आपने अगर मेरी वीडियो अगर लगाई है, I don't know आप लोग तो क्यों नहीं देखते हो, ठीक है, जब मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूं तो उसको ऐसा लगता है। मैंने लैंड रेवेन्यू सिस्टम पढ़ाया आपको, भू राजस्व जो नीति थी ब्रिटिश काल में, जो लैंड रेवेन्यू, जैसे कि आपका परमानेंट सेटलमेंट था, परमानेंट सेटलमेंट था जिसको आप जमींदारी सिस्टम भी बोलते हो, वो हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया। उसके बाद मैंने आपको दैट इज योर रैतवारी जो है वो एक्सप्लेन किया, और उसके बाद मैंने आपको जो है वो आपका मालवारी जो है वो आपको एक्सप्लेन किया। तो ये तीनों का अगर आप पढ़ोगे तो उससे पहले मैंने वॉरेन हेस्टिंग के बारे में बताया था कि इसने क्या चलाया, इसने बोली सिस्टम चलाया। इसने बोला कि लैंड की लगेगी बोली, जो सबसे ज्यादा बोली लगाएगी मैं इतना प्रोडक्शन जो है इतना टैक्स आपको दूंगा, उसको दे दिया जाएगा। बट उसके ऊपर दबाव होता था कि उतना उसको देना पड़ेगा, और जितना वो मा, मा, मतलब उसको जैसे मान के चलो उसने बोला कि मैं दो हजार रुपये आपको निकाल के दूंगा, है ना, महीने का, और निकल रहा नहीं है, तो वो सबसे ज्यादा अत्याचार जो जमींदार है वो किस पे अत्याचार करेगा, पीजेंट पे करेगा भाई, किसान पे करेगा कि भाई नहीं निकालो प्रोडक्शन, है ना, अत्याचार तो किसान पे पड़ रहा था। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा, कलकत्ता, मुंगेर, मुर्शिदाबाद या भागलपुर? तो आंसर होगा कलकत्ता, क्योंकि उस टाइम पे जब आप वॉरेन हेस्टिंग की बात करोगे, the first governor general of Bengal, ये कौन थे? First governor general of Bengal, first governor general of Bengal इनको बोला जाता है। तो इनके टाइम पे जो है तो वो कलकत्ता में ही तो थे उस टाइम पे, तो कलकत्ता ही यहाँ पे जो है वो मेन आंसर जो है वो राइट आएगा। कल का टाइम नहीं लगा इस क्लास के बाद, कल का टाइम मुझे समझ नहीं आया, विशाल गुलेरिया ने क्या बोला, कल का टाइम नहीं लगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए भाई। Arrange the following viceroy according to chronological order, और ये क्वेश्चन आपको आता ही आता है, ये क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है। Arrange the क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको क्वेश्चन आता है, Lord Lansdowne, Lord Elgin, Lord Ripon, Lord Dufferin. जल्दी बताएंगे आंसर क्या होगा, कौन सबसे पहले आया, कौन उसके बाद आया। और ऐसा क्वेश्चन आपको हमेशा पेपर में देखने को मिलेगा कि आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में गवर्नर जनरल या फिर वॉइसरॉय, वॉइसरॉय या फिर गवर्नर जनरल, इनके ऊपर आपको क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा। तो आंसर देखो यहाँ पे क्या आएगा, देखो लॉर्ड रिपन जो है ना वो सबसे पहले आएंगे क्योंकि आपका थर्ड यहाँ पे पहला आ गया और यहाँ पे थर्ड सबसे पहला आएगा तो बाकी तो आपके पहले ही कट गए। और रिपन जो है वो आपके जो आए उसके बाद जो है लॉर्ड डफरिन आए थे, तो यही आपका राइट आंसर जो है वो आएगा। उसके बाद आपके लॉर्ड लैंसडाउन, लॉर्ड एल्गिन जो है उसके बाद आए थे। इनका टेन्योर बहुत छोटा था दोनों का, ठीक है ना। तो बट ये दोनों तो बहुत फेमस है, Lord Dufferin and Lord Ripon, तो यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा। तो बी यहाँ पे जिन्होंने भी आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर है, शाबाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। Who among the following are the Indian members of Muddiman Committee? देखो मूडी मैन कमेटी के मेंबर इनमें से कौन कौन है? सर शिवास्वामी अय्यर, तेज बहादुर सप्रू, आरपी परांजपे, मोहम्मद अली जिन्ना। देखो तेज बहादुर सप्रू <coughs> और मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों का नाम तो ध्यान में रखना। 1908 and 1910 Indian Press Act, Indian Press Act 1910 और Indian Newspaper Act, Newspaper Act 1908, ये दो एक्ट जो है इनको रिपील जो है ना वो 1921 में ये तेज बहादुर सप्रू ने किया था। ये ध्यान में रखना, किसने किया था? तेज बहादुर सप्रू ने 1908 और 1910 में इसको रिपील किया था। मोहम्मद अली जिन्ना का नाम तो आप जानते हैं। तो ये मूडी मैन कमेटी जो है ये एक्चुअल में क्या हुआ था कि 1921 में जो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 हुआ था उसके तहत जो है वो डीआरके सिस्टम जो आया था, डीआरके सिस्टम जो है वो उसको, उसको क्या बोलते हैं, एक तरीके से आप बोल सकते हो कि उसको रिव्यू करने के लिए मूडी मैन कमेटी जो है वो बनाई गई थी। उन और मूडी मैन कमेटी जो है वो बनी कब? 1924 में। ये आपको पेपर में आ सकता है या क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में या फिर आपको चीजें लगानी है, तो मूडी मैन कमेटी आपने ध्यान में रखनी है। तो आंसर जो है वो यहाँ पे 1 2 3 4 जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। Who was the personal secretary of Gandhi ji? Gandhi ji के निजी सचिव कौन थे? महादेव देसाई, शरद बोस, केसी नायर या एसपी मित्रा। कौन थे गांधी जी के निजी सचिव? गांधी जी के निजी सचिव कौन थे? तो आंसर होगा आपका महादेव देसाई जो है वो गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी जो है वो माने जाते हैं और माने जाते थे। तो ये आपको पेपर में जब आप एलाइड का पेपर देते हो तो वहां गांधीयन स्टडीज के ऊपर आपको क्वेश्चन आते हैं, तो पेपर में ये क्वेश्चन आपका बनेगा।
The laws made under which of the following act of the government of India were to be called acts? Bharat सरकार के निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बनाए गए कानूनों के अधिनियम कहा जाना जाता था? या मान के चलो कि जिनको पहले रेगुलेशंस कहा जाता था, रेगुलेशन, उनको अब जो है वो क्या कहा जाएगा, जो भी लॉ पास होगा उनके आगे एक्ट लगाया जाएगा। ये बात कब की गई थी? ये government of chartered act 1833, chartered act 1813, chartered act 1800 या 1853 या इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, किसमें ये बात बोली गई थी कि अब से रेगुलेशंस नहीं बोला जाएगा, अब क्या बोला जाएगा, एक्ट बोला जाएगा। तो यहाँ पे ट्वेल्थ का आंसर दीजिए भाई, थर्टीन का क्यों दे रहे हो भाई प्रेमवती वर्मा, थर्टीन तो मैंने क्वेश्चन भी नहीं पूछा यार, बताइए आंसर क्या होगा। तो ट्वेल्थ का डी आंसर दे रहे हैं यहाँ पे, इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 आंसर आ रहा है सभी का। यहाँ पे बहुत कम लोगों का आंसर जो है वो ए आ रहा है और आंसर जो है वो आपका ए ही है। ये लॉर्ड विलियम बेंटिक का जब बने थे ना हमारे, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो बने थे हमारे, दैट इज क्या बने थे, ये हमारे बने थे उस टाइम पे, that is your first governor general of India. तो उस टाइम पे जो है वो आपका ये बोला गया था कि अब रेगुलेशंस नहीं, अब क्या लिया जाएगा, एक्ट बोला जाएगा। तो ए यहाँ पे राइट आंसर आपका बनेगा। 1861 में नहीं था ये, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे थोड़ी ना हुआ, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे तो बहुत कुछ हुआ, पोर्टफोलियो सिस्टम आया, नए हाई कोर्ट्स बने, तीन नए मेंबर्स ऐड किए, दैट इज अनदर थिंग, ठीक है, that is another thing. But यहाँ पे आपने ध्यान में रखना कि 1833 यहाँ पे आंसर आएगा, जिसके टाइम पे गवर्नर जनरल, और ये भी बोला गया कि आईसीएस में इंडियंस की भर्ती कराओ भाई, मैकले कमेटी भी आपकी इसी टाइम पे आई थी, ठीक है, मेटकैल्फ भी जो जिन्होंने इंग्लिश एजुकेशन को आगे बढ़ाया था वो भी 1935 में इन्हीं के टाइम पे। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने ही आपका जो अठारह सौ उनतीस में जो सती प्रथा को बैन करवाया था with the help of Raja Rammohan Roy. तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। In which of the following session of the Muslim League Mohammad Iqbal declared that the formation of separate province Pakistan? निम्नलिखित में से मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद इकबाल ने अलग प्रांत पाकिस्तान के गठन की घोषणा की थी? जल्दी बताएं, किसमें मोहम्मद इकबाल, जिनका बोला जाता है कि पाकिस्तान नाम जो है वो इन्होंने एक दिया था। आप सभी को पता है कि पाकिस्तान तो नाम इन्होंने बाद में दिया, बट उससे पहले ये नाम जो है वो जिन्ना कौन सा नाम चाहते थे, इंडिया। बट इनको लगा कि यहाँ पे इंडिया जो है वो एक ब्रिटिशर्स के द्वारा दिया गया नाम है, तो हम अपनी नई पहचान जो है वो बनाएंगे। बट इनको लगा कि शायद इंडिया भी जो है वो भारत माता की जय या भारत को ज्यादा कंसीडर करता है, तो वो भी जो है वो भारत ही बनाएगा। इसको लगा था कि भारत ही बनाएगा, बट नेहरू जो है वो चाहते थे कि भाई इंडिया नाम आए, क्योंकि इंडिया उस टाइम पे ऑल ओवर द वर्ल्ड में जाना चाहता था, चाहे वो ब्रिटिश हो या कोई भी हो। जब इंडिया का नाम हो तो वो एक ब्रांड था, तो इंडिया ने वहीं से अपनी आइडेंटिटी जो है वो बनाए रखी और पाकिस्तान एक नया नाम निकला। अगर आप किस केएफसी की बात करते हैं तो केएफसी के अगर बीच में से कोई और निकल कर कोई कंपनी बनती है तो फिर भी लोग केएफसी को ज्यादा जानेंगे, उस कंपनी को कम जानेंगे। सेम चीज आपकी बात आती है कि फेसबुक कंपनी बनी थी, चाहे उसने अपना नाम मेटा कर दिया हो, बट आज भी लोग उसको फेसबुक ही बोलते हैं। That why we use the India at that time.
तभी हमने इंडिया शब्द को ज्यादा रखा, बट उस टाइम पे कंफ्यूजन इंडिया और भारत के दोनों के बीच में थी, बट बी आर अंबेडकर ने बोला कि हम इंडिया दैट इज भारत ये रखेंगे, और अगर आप हिंदी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हो तो वहां पे भारत एज इंडिया जो है वो लिखा गया है, तो हम दोनों जो है वो यहाँ पे बोल सकते हैं। तो आंसर जो है वो यहाँ पे इलाहाबाद सेशन जो है वो 1930 का जो है उसमें बोला गया था कि भाई formation of separate province Pakistan, ठीक है, session of Muslim League, Mohammad Iqbal की बात कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे उनका अपना सेशन जो था उसकी बात नहीं कर रहे जहां पे उन्होंने डिक्लेयर ही कर दिया पाकिस्तान एक अलग से हमारा देश होगा, बट उन्होंने यहाँ पे मोहम्मद इकबाल ने जो सेपरेट प्रोविंस उसका नाम जो है फॉर्मेशन करने की बात की थी, सेपरेट प्रोविंस की बात कर रहे हैं यहाँ पे, सेपरेट कंट्री की बात नहीं कर रहा है, मोहम्मद इकबाल ने बोला था। यहां तक क्लियर हो गया सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who said the Mahatma is more right when he is wrong than we are when we are right? किसने कहा महात्मा जब अधिक सही होते हैं जब वे गलत होते हैं, बजाय इसके कि जब वे सही होते हैं तो महात्मा अधिक सही होते हैं। बताइए भैया लाइन किसने बोली थी? बहुत बढ़िया लाइन है, पेपर में आ जाए तो कंफ्यूज हो जाए, पहले तो पढ़ने में ही समझ में आ जाएगी कि बोलना क्या चाहे भाई, है ना, इसी में हो जाएंगे। सो महात्मा तब अधिक सही होते हैं जब वे गलत होते हैं, बजाय इसके कि जब हम सही होते हैं तो महात्मा अधिक सही होते हैं। तो मतलब राइम सही बन गया। बताइए भाई क्या आंसर होगा? सो सुभाष चंद्र बोस, नेहरू, आचार्य कृपलानी या फिर सी आर दास? बताइए भाई क्या आंसर होगा, जल्दी जल्दी बताएंगे आंसर, फटाफट आंसर बताना है आप सभी ने। शाबाश। नए क्वेश्चंस मिलते हैं आप लोगों को, मैंने बताया आपको नए क्वेश्चंस मिलेंगे। बताओ बताओ, मैंने नोट ही कर लो ये क्वेश्चन को, मतलब इस क्वेश्चन को ना स्क्रीनशॉट मार के डाल दो, कहीं पे भी डाल दो, बता दो भाई ये बताओ किसने कहा महात्मा तब अधिक सही होते हैं जब वो गलत होते हैं, बजाय इसके कि जब सही होते हैं महात्मा अधिक सही होते हैं। तो आंसर जो है वो आचार्य कृपलानी जो है इन्होंने ये लाइन जो है वो बोली थी, ठीक है। ये क्वेश्चन बड़ा टिपिकल मैंने ऐसे डाला है, मैंने कहा चलो ये क्वेश्चन क्या पता बड़ी डिफिकल्ट सी लाइन है भाई, पूछ ले पेपर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। Which among the education commission focus mainly on primary and secondary education? किस शैक्षिक आयोग ने मुख्य रूप से प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान केंद्रित किया? मैं आपको सच बता रहा हूं, पिछली बार आपको क्वेश्चन आया था इससे, एजुकेशन जो हमने कमीशन जो है बिठाए, जैसे हंटर कमीशन हो गया, वुड डिस्पैच का नाम भी आपने सुना होगा, वुड डिस्पैच आपने 1854 लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे आपने सुना होगा, हंटर कमीशन आपने सुना होगा, लॉर्ड रिपन के टाइम पे हंटर कमीशन जो है वो आया था, है ना। उसके बाद आपने और कौन कौन सी कमीशन है जल्दी बताइए। कोठारी कमीशन है, राधाकांत है, सार्जेंट प्लान है, वर्धा स्कीम है, है ना। वर्धा स्कीम भी आपकी इसी के बीच में आएगी 1937 में। सार्जेंट प्लान भी जो है वो आपका आएगा 1944 में आपका आएगा। राधा कृष्ण कमीशन जो है राधा कृष्ण कमीशन जो है वो 1948 में आएगा आपका। कोठारी कमीशन जो कि अभी तक हम फॉलो करते थे, तो कोठारी कमीशन जो है वो आपका 1964-66 में आपका आया, है ना। तो जल्दी बताएंगे यहाँ पे क्या आंसर होगा, फटाफट आंसर करेंगे, आंसर क्या होगा यहाँ पे। तो हंटर कमीशन जो है वो जनरली जो है वो आपका किससे रिलेटेड था, that is related to the primary and the secondary education. इससे पहले भी आपका एक रेलाई कमीशन जो है वो आया था रिगार्डिंग द इंडियन, जिसके बाद इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट भी आपका आया था। इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट आपका 1904 में लॉर्ड कर्जन के टाइम पे आया और रेले कमीशन उसने 1902 में बिठाया था, ठीक है। तो बताइए भाई आंसर क्या है यहाँ पे, सबने बता दिया। स्पाइडर कह रहे हैं आपको भूलता नहीं, बार बार पढ़ो यार, बार बार पढ़ने से ही चीजें आपको क्लियर होंगी। मैंने बताया revision is the key to success होता है यहाँ पे। रिवीजन नहीं की तो कुछ नहीं पढ़ा, आपने आज पढ़ा कल भूल गया, फिर पढ़ा फिर भूल गया। आप कंसिस्टेंटली उसको जब रिवीजन करते रहेंगे और एज सेल्फ जब आप नोट्स को पकड़ते हैं तो आप उनको याद करने की कोशिश करोगे। पिक्चर मेमोरी, जितनी बार आप उन नोट्स से गुजरेंगे आपको पिक्चर मेमोरी देखने को मिलती है, आपको ध्यान में रखता है, ध्यान में रहता है आपको, ठीक है। ठीक है, तो आंसर जो है यहाँ पे मैकले भी आएगा इंग्लिश एजुकेशन। मैंने तो थोड़े बताए जो मेरे माइंड में भी अभी आए, एक 1917 वाला मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है, एस से नाम मैं भूल गया उसको, शारदा सेडलर तो है नहीं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन आपका ये पिछली बार क्वेश्चन आया, मैं आपको बता रहा हूँ Modern History में खासकर अगर आप प्रेस को अच्छे से पढ़ लें कि प्रेस जो है वो दैट इज इन इंडिया, वो आपकी कौन कौन सी है, और जितनी भी आपकी न्यूज़पेपर और जर्नल्स है उनको पढ़ लें। उसके बाद अगर आप एजुकेशन सिस्टम को पढ़ लें, जैसे अगर मैं आपसे ये पूछ लूं कि सबसे पहला जो है वो आपका मदरसा जो है वो आपकी मुस्लिम एजुकेशन के बारे में किसने बात की थी, तो that is your Warren Hasting. और जॉनथन डंकन ने संस्कृत कॉलेज आपका खोला था, फोर्ट विलियम कॉलेज आपका वेल्जली ने खोला था। तो ये एजुकेशन से रिलेटेड आपको क्वेश्चन आ जाएगा, आपको आएगा, आपको आएगा यही मैच द फॉलोइंग में या ये किसने खोला था। उसी तरीके से आपके जो ट्राइबल रिवोल्ट्स हैं, peasant revolts and tribal revolts हैं, जैसे आपको डायरेक्टली पूछ लिया जाता है इस रिवोल्ट से कौन रिलेटेड है, या पबना रिवोल्ट, जैसे पिछली पिछले से पिछली बार शायद दो तीन साल पहले पबना रिवोल्ट बोला था, कहाँ हुआ, it is in the Bengal, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछ लिया था। तो ये और socio religious reforms, socio religious reforms को पढ़ लेना, कौन सा रिलीजियस रिफॉर्म में किसने क्या काम किया है, मैच द फॉलोइंग या फिर पेयर बना के दे देगा या क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में दे देगा, इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं देगा। बट हाँ, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो उसको अभी, तो आपको ये सेक्शंस ऐसे मिलेंगे जहां से आपको डायरेक्ट गवर्नर जनरल की लिस्ट, किस गवर्नर जनरल के टाइम पे क्या हुआ, फेमिन, फेमिन हमारा अभी जो हमारा फर्स्ट फेमिन जो है, मैंने क्वेश्चन भी डाला है आपको एक क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चंस आपको हिट करते हैं। या सत्रह सौ अस्सी में वैरन हेस्टिंग के टाइम पे था, बिल्कुल सही, और वो क्वेश्चन आपका यूपीएससी में भी आया हुआ। चलिए, which of the following founded the independent state of Awadh? Awadh independent state Mughal से अलग होकर अवध इंडिपेंडेंट स्टेट किसने बनाई थी? चलो मैं इतना बताता हूं, उसका अनदर नेम बुरहान उल मुल्क है, बुरहान उल मुल्क उसका दूसरा नाम है, जल्दी बताएं आंसर। बुरहान उल मुल्क उसका दूसरा नाम है। सुजादुद्दौला, असफुद्दौला, सफदर जंग, सादत खान। जल्दी बताएंगे आंसर फटाफट। देखो यार एचएस का अगर आप तैयारी कर रहे हो, Modern History को अच्छे से पढ़ जाओ, ज्योग्राफी को अच्छे से पढ़ जाओ, ज्योग्राफी में खासकर मैप को अच्छे से पढ़ जाओ, पॉलिटी को अच्छे से पढ़ जाओ, ठीक है, करंट अफेयर को अच्छे से पढ़ जाओ, और एचपीजीके को थोड़ा सा, एचपीजीके में भी खासकर ज्योग्राफी, इकोनॉमिक सर्वे को अच्छे से पढ़ जाओ, और history खासकर आपकी modern, ancient, medieval and Modern History को अच्छे से पढ़ जाओ, और इकोनॉमिक सर्वे को अच्छा से इकोनॉमी और एग्रीकल्चर के point of forest point of से कर लो, तो मैं आपको कहता हूँ कि आप आराम से 55 प्लस क्वेश्चंस जो है वो आराम से जो है वो कर लो, आराम से हो जाते हैं 55 प्लस। बट आपको इनमें कमांड चाहिए कि यहाँ से क्वेश्चन आए तो छूटे ना, ठीक है। तो आंसर जो है वो सादत खान जो है, जिसका दूसरा नाम बुरहान मुल्क भी बोला जाता है, that is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे। When did the first famine commission set up in India? Bharat में प्रथम अकाल आयोग की स्थापना कब हुई? 1878, 1888, 1778 या 1868? कब हुई थी भारत में पहला फेमिन कमीशन जो है वो कब बिठाया गया था? जल्दी बताएंगे आंसर सभी, फटाफट आंसर करना है सभी ने, फट जल्दी बताएं। स्टैनले, मिस्टर स्टैनले जो थे वो इसमें फेमिन कमीशन के हेड थे। तो फर्स्ट फेमिन कमीशन जो है वो कब आया? <coughs> तो सेशन को लाइक भी करना होता है यार, बस इतना सा। <laughs> प्रेम ज्योग्राफी पढ़ोगे तो इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी प्लस मैप, वही आपका कम से कम डेढ़ दो महीने खा जाता है, ठीक है। और उसके साथ साथ आप Modern History को पढ़ोगे तो Modern History एक जगह पे तो आई नहीं, ठीक है। और उसके साथ साथ पॉलिटी को पढ़ोगे तो पॉलिटी में आपको बहुत सारा कुछ पढ़ना पड़ता है, और करंट तो अंत नहीं है, एक साल का करंट पूरा पढ़ना है, तो है तो बहुत टफ काम है, बट उसको अगर आप रेगुलर अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं तभी आप चीज़ों को मतलब बैलेंस बना के चलना पड़ता है हमारे, ठीक है। तो यहाँ पे 1878 जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा, बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। निम्नलिखित में से किसने शहीद और स्वराज द्वीप जो है वो आजाद हिंद सरकार को सौंप दिया था? आप सभी को पता है कि नरेंद्र मोदी सरकार ने, क्या पता आपको पेपर आ में ये क्वेश्चन आ ही जाए, नरेंद्र मोदी ने 22 जो हमारे परमवीर चक्र होल्डर्स हैं तो उनका नाम जो है वो आपके अंडमान निकोबार में जितने भी आइलैंड्स हैं उनका नाम उनके नाम पे रख दिया हुआ है, है ना। इससे पहले भी आपके तीन नाम जो है उन्होंने रखे थे, है ना। तो who among the following has handed over the Shaheed, Shaheed और स्वराज द्वीप जो है आजाद हिंद फौज को दे दिए थे अंडमान निकोबार पे जब कब्जा कर लिया था इन्होंने, जापानीज जो वर्ल्ड वॉर टू में अटैक कर रहे थे ब्रिटिशर्स के ऊपर, तो कब हुआ था ऐसा बताइए। या रिचर्ड स्टैंसी जो है वो आपके राइट आंसर है, यस बिल्कुल, बहुत बढ़िया मंडियाल घाटू जी, बहुत बढ़िया।
तो आंसर जो होगा वो होगा हिदेकी तोजो। ये उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर था जापान का। इससे मिले थे सुभाष चंद्र बोस, इससे भी मिले थे सुभाष चंद्र बोस, इससे भी मिले थे तोजो से। टोजो याद रखना, टोजो खाते रहो कई लोग, <laughs> ठीक है, तो टोजो से याद रखना प्राइम मिनिस्टर ऑफ जापान है, इसने जो है वो दिए थे नाइनटीन फोर्टी टू। अभी आपका केबीसी देखते हो, केबीसी देखा करो यार, थोड़ी सी नॉलेज यहाँ से भी बढ़ जाती है आपकी। केबीसी में सात करोड़ का ये क्वेश्चन पूछा था कि जो हिरोशिमा पे, आप लोग आंसर देंगे मुझे, ठीक है, हिरोशिमा पे जो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराया गया था, उस जो प्लेन था उस प्लेन का क्या नाम था, उसको क्या नाम दिया गया था, उस प्लेन को क्या नाम दिया गया था, ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। उस प्लेन को क्या नाम दिया था, ये सात करोड़ का सवाल जो है वो पूछा गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, in whose time the Mughal empire reach its territorial climax? किस समय में मुगल साम्राज्य अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया था? मतलब टेरिटोरियल जो उनका एरिया था वो काफी ज्यादा जो है वो बढ़ गया था। किसके टाइम पे? अकबर, शाहजहां, औरंगजेब या बहादुर शाह? किसके टाइम पे सबसे ज्यादा आगे बढ़ा था? <clears throat> जल्दी जल्दी बताएंगे आंसर सभी के सभी। बॉम्ब का नेम नहीं चाहिए, बॉम्ब तो सभी को पता है। वो प्लेन का नाम, उन्होंने एक प्लेन को नाम दिया था, वो पूछा उन्होंने उसमें। सात करोड़ <laughs> मिल जाएंगे, सात करोड़ का आंसर दे तो सात करोड़ मिल जाएंगे। एक बार सात करोड़ का क्वेश्चन ये भी था कि दैट जो हेक्टर, जो आपका हॉकिंग्स जब आया था ना यहाँ पे जहांगीर से मिलने, फिर तो थॉमस रॉय आए, तो वो कौन सी शिप पे आया था? वो हेक्टर एक शिप थी, तो ये पूछा गया था कि विलियम हॉकिंस जो है वो आया था, वो कौन सी शिप में आया था, तो शिप का नाम हेक्टर था, वो क्वेश्चन आपका पूछा गया था, ठीक है। तो मेन चीज है आपका आंसर यहाँ बिल्कुल सही आंसर किसी ने यहाँ पे दिया है। स्पाइडर ने बोला साउथ को जीता था औरंगजेब ने, बिल्कुल टेरिटोरियल क्लाइमेक्स पे औरंगजेब साउथ में गया था, और ये जो साउथ को जीता ना इसने, या तो जीत के इसको अपने छोड़ दिया, इसने नोबल्स को छोड़ दिया, यही एक कारण बना। सत्रह सौ सात में इसकी डेथ हुई, बट यही एक कारण बना था इसकी डेथ के बाद मुगल्स का, क्योंकि जो आपका साउथ वाला रीजन है ये एग्रीकल्चर के लिए इतना ज्यादा फेमस नहीं था, और उस टाइम पे एग्रीकल्चर से ही सबसे ज्यादा टैक्स कलेक्शन होता था, तो यहाँ के नोबल सर्वाइव नहीं कर पाए, तो करप्शन जो है वो बहुत ज्यादा होगी। और इस वजह यहाँ पे आपका मैसूर और मुगल्स और हैदराबाद ये क्यों निकले यहाँ से, क्योंकि इन लोगों के अब आगे मतलब सही तरीके से मुगल्स जो है वो नहीं चल पा रहे थे, तो धीरे धीरे जो है वो पतन होना शुरू हो गया था। The last question of today, बताइए भाई, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक सम्राट बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में सुल्तान इब्राहिम लोदी पर अपनी जीत को चिन्हित करने के लिए बनवाया था? Which of the following monuments was built by the empire Babur to mark his victory? मतलब पहला जो पानीपत का युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था आपका, वो पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोधी और जो दैट इज योर बाबर जो इनके बीच में होता, उसने जो विक्ट्री जो है वहां पे एक मॉन्यूमेंट बनाया था, वो क्या, क्या नाम था? बुलंद दरवाजा, काबुली बाग मौसिकी, अलाई दरवाजा या जुम्मा मौसिकी? क्या आंसर होगा यहाँ पे, जल्दी बताएं आंसर। देखो अब आ रहे हैं बच्चे, छियालीस बच्चे अब बैठे हैं। अरे सेशन साढ़े दस बजे होता है यार, साढ़े दस बजे इतना अच्छा सेशन आपके लिए लेकर आते हैं। साढ़े दस बजे एएम पे कल आपका एचपीजी के का सेशन है, फिर आपका आपका सेशन जो है वो आपका मैथ का सेशन हो जाएगा। तो ध्यान में रखना है आपने इस चीज को, ठीक है, इस चीज को आपने ध्यान में रखना है। तो साढ़े दस बजे आपका सेशन है कल एचपीजीके का। तो आंसर होगा काबुली बाग मौसीकी, काबुली इसकी वाइफ थी, उसके नाम पे जो है वो ये इसने मौसीकी जो है वो बनाई थी। तो अभी बच्चे आ रहे हैं तो आप सभी को मैं बता दूं कि HP STUDIES में आपको 20 क्वेश्चन तो देखने पड़े। ये 20 क्वेश्चन वैसे नहीं कि करवाए और भगा दिया, आपको अच्छे से समझाया भी जाता है और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी आपको दी जाती है, ठीक है। आज के लिए तो यही है सेशन, ठीक है। <coughs> या गुजरात विजय के बाद बुलंद दरवाजा, बिल्कुल सही, <coughs> बहुत बढ़िया है भाई, <coughs> ठीक है। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, आई होप आपको बढ़िया लगे होंगे। इन दी एंड हमारा एचपी टीजीटी का नॉन मेडिकल का बैच टू जो है वो अट्ठाईस सितंबर स्टार्ट हो रहा है। Nimbus career app पे डायरेक्टली भी आप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इस नंबर पे seven eight one four eight four six two four पे कॉल करके भी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हमारा जो है वो बैच नंबर फाइव, ये नॉन मेडिकल लिखा हुआ है बट ये बैच नंबर हमारा यहाँ पे आर्ट्स आएगा, ठीक है। मैं तभी सोच रहा था कि पिछला मैं क्यों किया गया, तो batch number five of the arts, ठीक है, आर्ट्स का बैच नंबर फाइव है ये, और वो भी आपका स्टार्ट हो रहा है that is from the twenty eight September. Offers आपको मिल जाएंगे, आपने Nimbus career app में जाना, वहां पे ऑफर्स मिल जाएंगे। तो आर्ट्स और नॉन मेडिकल दोनों का टीजीटी का बैच जो है वो स्टार्ट होने वाला है, और टीजीटी की कम से कम पांच हज़ार से ज़्यादा पोस्ट आपकी आ रही है। तो आज ही जो है वो ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी जो है सुदृढ़ कीजिए। और आज का सेशन आई आई होप आपको बढ़िया लगा हो, क्योंकि मेरी तो पूरी मेहनत है यहाँ पे लगी हुई है कि आपके लिए बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन जो है वो लाए जाएं ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। आप घर जाके इन क्वेश्चंस को देखिए, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल भी है, व्हाट्सएप लिंक भी है, दोनों को ज्वाइन करो। इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देते रहते हैं, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो कहीं नहीं मिलती, यहाँ मिल जाएगी आपको। करंट अफेयर्स यहाँ डलते हैं, डेली करंट अफेयर्स यहाँ पे डलते हैं। इन सभी चीज़ों का अगर आप लुत्फ उठाना चाहते हो ना, जो फ्री कंटेंट आपको मिल रहा है वो आपको यहाँ मिल जाएगा। तो जल्द से जल्द इसको ज्वाइन करना है आपने Whatsapp Group और that is your your that is Telegram group. तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है, या फिर कोई भी इंक्वायरी होती है आपको करियर से रिलेटेड, डिप्रेस हो गए हो, समझ नहीं आ रहा क्या करना है, seven eight one four eight four six two four eight पे कॉल कर लो, ठीक है। नाइन टू सिक्स पी एम में हम आपके लिए कोई भी सोल्यूशन आपको चाहिए किसी चीज़ का, आपको जरूर मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है, थैंक यू वेरी मच, ठीक है। जय हिंद, जय हिमाचल, बाय।